नमस्कार दर्शकों दर्शकों आज हम जानेंगे मेष राशि वाले लोगों के लिए कौन सी धातु का छल्ला धारण करना चाहिए जिससे जीवन में परेशानियां कम हो और उन्हें जल्दी सफलताएं मिले। तो आइए जानते हैं। कई लोग बहुत मेहनत के बावजूद उस मुकाम तक नहीं पहुंच पाते जिसके वो हकदार होते हैं। इसकी वजह उनके परिश्रम में कमी नहीं, बल्कि उनकी किस्मत में मौजूद राशि का स्वामी कमजोर होना हो सकता है। अपनी रूठी हुई किस्मत को मनाने के लिए राशि के स्वामी का छल्ला बहुत कारगर साबित होता है। तो किस दिन और कैसे धारण करें, आइए जानते हैं। मेष राशि के स्वामी मंगल ग्रह होते हैं। मंगल बल पराक्रम के कारक होते हैं। यदि इनकी राशि का स्वामी मंगल कमजोर हो या फिर कुंडली में मारकेश हो या बुरे भाव में बैठा हो या मृत अवस्था में हो, तो ऐसे में मेष राशि वाले काफी परेशान रहते हैं और इनको कोई भी काम सफलता नहीं दिलाता। इनको काफी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। ये लोग मेहनत तो करते हैं लेकिन इनको सफलता नहीं मिलती। इसलिए इन लोगों को राशि स्वामी के अनुसार से जो धातु होती है वह धारण करके राशि स्वामी को मजबूत और शुभकारी बनाया जा सकता है। तो आइए जानते हैं कि मेष राशि के लिए कौन सी धातु का छल्ला धारण करना चाहिए। मेष राशि वालों के लिए तांबे का छल्ला या फिर सोने का छल्ला धारण करना चाहिए। कैसे धारण करना चाहिए, विधि जान लीजिए। छल्ला या तो तांबे का हो या तो सोने का, कोई भी छल्ला आप सोने के दुकान से ला सकते हैं। शनिवार के दिन गौमूत्र में रात्रि के समय डुबाकर रख दें। रविवार के दिन सुबह सूर्योदय के समय लगभग सुबह आठ बजे के पहले स्नान आदि करने के पश्चात छल्ले को गौमूत्र से निकालकर शुद्ध जल से, गंगा जल आदि से अच्छे से धो लें। उसके बाद पूजन करें कुमकुम, अक्षत, धूप दीप आदि से। इसके बाद मंगल के बीज मंत्र का जप करें। मंत्र है ओम अंग अंगारकाय नमः। इस मंत्र को 108 बार जप करें। इसके बाद आप दाहिने हाथ की, राइट हैंड की अनामिका उंगली, रिंग फिंगर अनामिका उंगली में धारण करें। अनामिका उंगली, छोटी वाली उंगली जिसको हम कन्नी उंगली बोलते हैं, उसके बाजू वाली उंगली रिंग फिंगर भी कहते हैं। रिंग फिंगर वाली उंगली में इस छल्ले को धारण कर लें। उसके बाद राशि का स्वामी मजबूत स्थिति में होगा और आपको अच्छे परिणाम देना प्रारंभ कर देगा। धन्यवाद।